देखे दोस्तों जैसा कि मैंने बोला था कि बहुत बैतरीन कलेक्शन आपको दिखाऊंगा अभी केवल एक ही बैग ओपन हुआ है और यह एम प्लस टू की से पतंग गया है और अब आप देखिए इसमें आरेम की पतंग है और वो भी अजंता पेपर पे है और उसके बाद आ देखते हैं और थोड़ी सी ऐसा लग रहा है कि लोच वाली रूकी पतंग है तो आराम से आप किसी टूनामेंट में भी लड़ाएं और हातो हात अब जो गेम हो रहे हैं हवाएं खुल गई है तो वहां पे भी आप इनको यूज कर सकते हैं और दीरी दीरे आपको दिखाऊ हैंगे सब अजन्ता पर और क्वालिटी आप देखेंगे तो आपको ही मजा आ जाएगा और एकदम रीजनेबल रेट से इनकी अजन्ता पेपर है तो भी इनकी रेट जो है वो ज्यादा नहीं है अब आप देख सकते हैं यह इम्रान की पतंग मुरादाबाद से और फर्मा इतना बहतरी नहीं कि हजार डेडेदार गजबी से लडा लीजी थोड़ा सा लंबा भी है चौकोर भी कह सकते हैं प्रॉपर गोल ना बोलते हैं इसको जैसे राजा भाई का आता है फर्मा वैसा फर्माएट और बहुत ही प्रीमियम काइट्स रुकी भी लोजदार और आपने स्टॉक है तो इसे दकों अग्छा तक यह कि कोई बी काईट सव दोसो से उपर हो सब का एक मिलेक्षन है तो सबको तो नहीं मिल पाईगी बड़ जिनको ही मिलेगी उनको पचास सो इस तरी जो है वो आपको प्रोवाइड करा देंगे देखे कितना बहतरी ने कलेक्शन आपके लिए त्यार है कोलकत्ता के लिए भी मैं थोड़ी बहुत काइट्स आपको दिखा देता हूँ आप लाइन पर ही बने रही है तो यह देखे दोस्तों कि यह अभी तो दानिश दानिश की है और इसमें अगर दीरे-दीरे साइड करते रहेंगे तो कोलकत्ता अकबर काइट्स भी आ जाएंगी यह दानेश की हैं सारी यह देखिए कोलकत्ता के अकबर और यह देखिए बहुत ही बड़िया सावेश तो सावेश भाई का वह गोल में तो कमी थी अब बाकी सारे हलके से लंबे और यह पतंग मैंने काफी बार के साथ नीचे अब देखिए कोलकत्ता की पतंगे अकबर काइट्स और इस अब अजनता का स्टॉक है दोस्तों तो अगर आपको लगे कि आपको अजनता की पतंग ना मिल रही हो तो एक बार संपर्क करें यह रौनी की काइट भी आगी देखिए कितनी बैटरी नहीं अभी अ अब अकबर काइट ही चल रही है यह स्टार के बाद आएंगी यह थोड़ी बहुत ही थी का वह काफी तो बरती ले गया तो दोस्तों यह थोड़ी सी बची बाकि हमारे बरत बाइल ही अभी तो दोस्तों यह आपके लिए बहुत ही पढ़िया फिनिशिंग की और देखिए ह दोस्तों आपके लिए रेडी है और जल्दी आप तक पहुंचाए जाएगा दन्यमाद दोस्तों